हलो इबरीवन मेरा नाम है समसुल और आप सभी लोगों का जानकारी पर यूट्यूब चैनल में बहुत ओस स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्रधान मंत्री उज्जुला यूजना के तहट अगर आप लोग भी एक नया गयस कनेक्शन लेना चाहते हैं तो आप लोग किस प्रकार से ले सकते हैं दोस्तो काफी दुनों से मेरी वीडियो पर कमेंस आ रहे हैं कि हमें प्रधान मंत्री उज्जुला यूजना के तहट एक नया गयस क्लेंडर लेना है इसके लिए किस प्रकार से अपलाई करना है दोस्तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा प्रोसेस मताऊंगा कि अगर आप लोगों के घर में कोई उज्जुला यूजना का गयस कनेक्शन नहीं है किस प्रकार से ले सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी जानकारी देने वाला हूँ सके तो चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को प्रधान मंत्री उज्वला योजना की ओप्सियल वेबसाइट पर आ जाना है इसका लिंक में आप लोगों को इस वीडियो के देट लाब मिल चुका है और दोस्तों 715 डिश्टिक कवर हो चुके हैं अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसमें आवेधन किस तुरकार से करना है तो आप लोगों को बिल्कुल नीचे आना है यहाँ पर आप लोगों को एक ओप्सन देख रहा है अप लोगों को एक बार किलिक कर देणा है जैसे ही आप लोग किलिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आवेधन कैसे करें तो सबसे पहले हम eligibility की बात कर लेते हैं कि आप लोगों के पास कौन कौन से documents होने चाहिए और किस तुरकार से आप लोग आवेधन कर सकते हैं तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं BPL परिवार की एक महिला यानि कि दोस्तो अगर आपको उज़ुला यहाँ का एक नया गैस कनेक्शन लेना है तो उसमें सिर्फ आपके घर की एक महिला ही आवेधन कर सकती है उसके बाद दोस्तो जब आप लोग आवेधन पत्र जमा करेंगे तो जो भी महिला इसमें आवेधन करेगी उसके घर के सभी सदस्यों का बिस्तरत पता और उसका एक प्रधानमंत्री जंधन बाला बैंक अकाउंट होना चाहिए और साथ ही आधार कार्ड भी होना चाहिए तो दोस्तो इतने डाकुमेंट्स कंप्लेट होने के बाद ही आप लोग इस योजना में आवेधन कर सकते हैं और दोस्तो काफी लोग ये भी सोच रहे हैं कि इस योजना के तहट हम ओनलाइन अपलाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं तो आप लोगों को बता दूं। अगर आप लोग यूटूब पर आएंगे तो बहाँ पर आप लोगों को काफी ऐसी वीडियोच देखने को मिलेंगी पर एक option देख रहा है download form यहीं पर एक बार click कर देना है जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहां पर आप लोगों के सामने कुछ forms आ जाएंगे यहां पर उज्जुला योजना हिंदी में अगर आप लोग form download करना चाहते हैं तो हिंदी वाले option पर click करना है और अगर आप लो लुगों को यह form दिखेगा इस form को आप लोगों को अच्छी तरह से भर देना है भरना कैसे हे यहां पर सबसे पहले उपर जो भी इस वैजिना के तहित आवेधन करना चाहाता है उस manner गखन डाल देना है यहां पर मद्धिनाम और यहां पर अंतिम घाल देना है उसके यहाँ पर आप लोगों को 10-number डाल देना है, अगर है तो डाल देना है, नहीं है तो छोड़ देना है। यहाँ पर आप लोगों को RID की आप सकता श्टोब, refill या फिर दोनों सेलेक्ट कर लेना है और इस परकार से आप लोगों को ये पूरा फॉर्म फिल कर देना है, यहाँ पर date यहाँ पर इस्थान और यहाँ पर नाम डाल देना है उसके बाग दोस्तों आप लोगों को एक और form भरना पड़ेगा तो आप लोग यहाँ पर बैक आएंगे बैक आने के बाग आप लोगों को एक KYC फॉर्म भी भरना पड़ेगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हो उज्युला, योजना, किवाईसी, हिंदी फॉर्म इस पर आप लोग किलिक करेंगे तो यह फॉर्म भी आप लोगों के सामने ओपिन हो जाएगा यह फॉर्म दोस्तों आप लोगों को कुछ इस प्रकार से दिखेगा इसमें आप लोगों को आवेदक का पूरा नाम डालना है जनमतिती यहाँ पर आवेदक की एक फोटो चिपका देनी है उसके बाद यहाँ पर जो भी जानकारी आपसे माँगी जाएगी उस पूरी जानकारी को आप लोगों को यहाँ पर अपने गावों, कस्वा, गली और जिला, राजी का नाम डाल देना है यहाँ पर आवेदक के संब्द यानि की उसके परिवार में जितने भी लोग हैं उनका नाम यहाँ पर डाल देना है उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे आधार कार्ड में जो भी नाम है और आधार कार्ड संख्या, बैंक खाते का नाम, IFC कोड, बैंक खाते यानि की बैंक की पूरी डिटेल फिल कर देनी है उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर अच्छी तरह से जब फॉर्म भर देना है, तो दोस्तो इन दोनों फॉर्म को आप लोगों को अच्छी तरह से फिल कर देना है, फिल करने के बाद आप लोगों को इन दोनों फॉर्म के साथ आवेदक का आधार कार्ड और आवेदक के bank account की passbook की एक photo का पिस सहीद इस form को आप मैं बता देता हूँ जमा कहां करना है इसे या तो आप लोग अपने guest agency पर जमा कर सकते हैं या फिर आप लोग guest agency dealer के पास भी जमा कर सकते हैं और दोस्तो जब आप लोग ये form जमा करने जाएंगे तो आप लोगों को guest agency के तरफ से या फिर आपके dealer के तरफ से ये परची यहाँ पर काट के दे दी जाएगी यहाँ पर लिखा हुआ है पावती परची इस परची को आप लोगों को समाल के रख लेना है तो दोस्तो इस परकार से आप लोग एक नया उजुला योजना का guest connection ले सकते हैं और दोस्तो आप लोगों को बता दूँ कि इसका online अभी तक कोई भी तरीका नहीं है सिर्फ यही एक तरीका है उजुला योजना के तहित एक नया guest connection लेने का तो अमीद करता हूँ दोस्तो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करें और इस वीडियो को ज़्याद आपने friends में, relations में share करें ताकि उन लोगों को भी ये जानकारी मिल सकें मिलते हैं दोस्तो एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ आप लोगों ने अपना इतना किम्ति समय दिया इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद